कांग्रेस नेता Rahul Gandhi ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से दस सवाल पूछे हैं। Rahul Gandhi ने कहा कि हर साल दो करोड़ रोजगार देने के वादे का क्या हुआ। कांग्रेस नेता ने रुपए की गिरती कीमतों पर पीएम मोदी पर हमला बोला है और कहा कि डॉलर के मुकाबले रुपया अस्सी पार कैसे हो गया। उन्होंने कहा कि देश के युवाओं को ठेके पर चार साल के लिए सैनिक बनने पर क्यों मजबूर किया जा रहा है। संसद के हंगामे की ओर पीएम मोदी का ध्यान खींचते हुए Rahul Gandhi ने कहा कि मानसून सत्र में हम प्रधानमंत्री जी से जनता के मुद्दों पर चर्चा करना चाहते हैं। जनता के कई सवाल हैं जिनके जवाब प्रधानमंत्री और उनकी सरकार को देने हैं, लेकिन उनकी तानाशाही देखिए। सवाल पूछने पर प्रधानमंत्री मोदी इतने नाराज हो गए कि सत्तावन सांसदों को गिरफ्तार करवा दिया, तेईस को निलंबित करवा दिया। एक फेसबुक पोस्ट में Rahul Gandhi ने लिखा कि खैर, जो सवाल उन्हें पूछने नहीं दिए जा रहे वो यहां पूछ रहे हैं देश के राजा से। पहला सवाल, पैंतालीस सालों में आज सबसे ज्यादा बेरोजगारी क्यों है? हर साल दो करोड़ रोजगार देने के वादे का क्या हुआ? दूसरा सवाल, जनता की रोजमर्रा की खाने पीने की चीजों जैसे दही, अनाज पर जी एस टी लगाकर उनसे दो वक्त की रोटी क्यों छीन रहे हैं? तीसरा सवाल, खाने का तेल, पेट्रोल, डीजल और सिलेंडर के दाम आसमान छू रहे हैं, जनता को राहत कब मिलेगी? चौथा सवाल, डॉलर के मुकाबले रुपए की कीमत अस्सी पार क्यों हो गई? पांचवा सवाल, आर्मी में दो सालों से एक भी भर्ती नहीं करके सरकार अब अग्निपथ योजना लाई है, युवाओं को चार साल के ठेके पर अग्निवीर बनने पर मजबूर क्यों किया जा रहा है? छठा सवाल, लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश में चीन की सेना हमारी सीमा में घुस चुकी है, आप चुप क्यों हैं और आप क्या कर रहे हैं? सातवां सवाल, फसल बीमा से इंश्योरेंस कंपनियों को चालीस हजार करोड़ का फायदा करवा दिया, मगर दो हज़ार बाईस तक किसानों की आय दोगुनी करने के वादे पर चुप क्यों हैं? आठवां सवाल, किसानों को सही एम एस पी के वादे का क्या हुआ और किसान आंदोलन में शहीद हुए किसानों के परिवारों को मुआवजा मिलने का क्या हुआ? नौवां सवाल, वरिष्ठ नागरिकों के रेल टिकट में मिलने वाली पचास फीसदी छूट क्यों बंद की गई? जब अपने प्रचार पर इतना पैसा खर्च कर सकते हैं तो बुजुर्गों को छूट देने के लिए पैसे क्यों नहीं हैं? दसवां सवाल, केंद्र सरकार पर दो हज़ार चौदह में छप्पन लाख करोड़ रुपए कर्ज था, वो अब बढ़कर एक सौ उनतालीस लाख करोड़ रुपए हो गया है और मार्च दो हज़ार तेईस तक एक सौ छप्पन लाख करोड़ हो जाएगा। आप देश को कर्ज में क्यों डुबो रहे हैं? कांग्रेस सांसद Rahul Gandhi ने कहा कि सवालों की लिस्ट बहुत लंबी है, लेकिन पहले प्रधानमंत्री जी मेरे इन दस सवालों का जवाब दे दें। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी को डराने धमकाने से आपकी जवाबदेही खत्म नहीं हो जाएगी। हम जनता की आवाज़ हैं और उनके मुद्दे उठाते रहेंगे। हमारे इस वीडियो को लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा। साथ ही ऐसे और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करिए हमारा यूट्यूब चैनल aaj tak.
इस समय पूरी दुनिया में लोग कंफ्यूज्ड हैं। वो समझ नहीं पा रहे हैं क्या सही है, क्या गलत है, क्या सच है, क्या झूठ है। और ये स्पष्टता हम आपको अपने इस नए शो में देंगे। सब कुछ ब्लैक एंड व्हाइट में बताएंगे। इस शो में मेरे बालों के अलावा कुछ ग्रे नहीं होगा। हर खबर ब्लैक एंड व्हाइट की तरह बिल्कुल स्पष्ट होगी।